परशिच्छड शीविर एवं योग अध्यात्मक्ष अच्छिक कारशाला के दूसरे दिन योग की प्रसागीकता विशेपर आयोजीत व्याख्यान माला में मुकहतिती के रूप में दीन द्याल उपाध्या गोरकपूर विशिद्याले के संस्कृत विभाग के अध्यच प्रोफेसर मुर्ली मनोहर पाठक ने कहा कि भारत के प्रधानमंत्री के प्रियास के द्वारा विगत पांच वर्षों से 21 जून को योग दिवस के रूप में मनाने का जो निर्ड़य संयुक्त राष्ट ने लिया है उसका प्रड़ाम यह हुआ कि आज पूरी दुनिया भारत को योग गुरु सुईकार कर रही है पास्चात देशों का योग के प्रती आकरशण होने से आज का नया भारत भी पुना अपनी प्राचीन संस्कृती और विरासत की ओर लोट रहा है आज संसार का परतेक मानो त्रिवित दुख से संत्रिप्थ है इन तीनों दुखों से निवरित का मार्ग योगदर्शन है विशिष्ट अतिष्टी के रूप में गोरक्ष पीट के परधान प्रोहित आचार रमानुच्तिर पाठी ने कहा कि आज दुनिया योग को अपनी जीवन शैली बनाने के लिए कटी बद्ध है इस उसर पर डाक्टर रोहित कुमार मिश्र, डाक्टर अविनाश परताफ सिंग, डाक्टर दिगविजय शुकला, कलाधर पॉड्याल, पुर्शोत्तंग चौबे, शशी कुमार यादो, दीब नारान नित्यादन तिवारी, शुभम कुमार मिश्र, विने गौतम इत्याद विशे शुरूफ से मौजूद रहे